नमस्कार, मैं पिंटू सिंह यादव आप सभी का स्वागत करते हैं Bhojpuri Rimjhim में। दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि जब आदमी टेंशन में रहता है, प्रॉब्लम में रहता है, समस्या में रहता है, तो उस समय वो अपने कार्य को सही तरीके से उसका डायरेक्शन नहीं दे पाता है। यानी कि यूं कह ले कि वो अपने को मतलब कोई काम कर रहा है तो उसमें अपना जो 100% है वो नहीं दे पाता है। और शायद हर लोगों के साथ ऐसी घटनाएं होती होती कि जब उनका माइंड डिप्रेस रहता है, जब उनका माइंड काम नहीं करता है, तो वो कहीं ना कहीं अपने काम में कुछ ऐसी गलती कर बैठते हैं जिसको लेकर लोगों के सामने एक बड़ी समस्या और खुद के लिए एक बड़ी समस्या हो जाती है। लेकिन आज हम बात करने वाले हैं भोजपुरी के ट्रेंडिंग स्टार Khesari Lal Yadav के बारे में। आखिरकार ट्रेंडिंग क्यों नाम है, भोजपुरी की ऑडियंस उनको इतना क्यों चाहती है और भोजपुरी की ऑडियंस उनको अपने सर पर बैठाकर क्यों रखी है, इसके पीछे की वजह है। कोई किसी व्यक्ति को अपने सर पे बैठा के, अपने दिल में बैठा कर रखता है तो उसके पीछे की वजह होती है। ऐसा नहीं कि आप कुछ भी करें, कुछ भी बोलते रहें, कुछ भी करते रहें और आपको लोग दिल में बैठा लें, ऐसा कतई भी नहीं होता है। आप किसी भी लाइफ में चले जाइए, आप किसी भी क्षेत्र में चले जाइए, और Khesari Lal Yadav भोजपुरी सुपरस्टार तो हैं ही, साथ में हर लोगों के दिल में बसते हैं। और शायद यही वजह है कि जब भी कोई चीज होता है उनको भोजपुरी ऑडियंस, उनको चाहने वाले जबरदस्त तरीके का प्यार, दुलार और आशीर्वाद बरसाते हैं। वैसे हुआ है जब उनका ये मामला चल रहा है जो कि विवाद कंट्रोवर्सी का, अभय सिन्हा और वो जो Khesari Lal Yadav हैं, ये लंदन वाला मामले को लेकर कुछ लोग हैं जो उस चीज को कहीं ना कहीं वायरल करके उस चीज को कहीं ना कहीं एक इशूज बना के किसी को दबाने की कोशिश कर रहे हैं। तो Khesari Lal Yadav उस समय उसके लिए माफी मांगने भी लाइव आए थे। और माफी मांगने इसलिए लाइव में मतलब माफी मांगने इसलिए आए थे क्योंकि उनको घबराहट नहीं था कि इससे हमारा कोई उखाड़ सकता है या फिर इस चीज से हमारा कोई कुछ बिगाड़ सकता है। वो घबराहट नहीं था, बस थी क्या कि उन्हें बुरा लगा था। उन्हें लगा था कि हमें ऐसा बोल दिया तो हमें अगर इस चीज को इश्यू बनाकर कोई अगर किसी को बोल रहा है तो फिर भाई दिक्कत है। और Khesari Lal Yadav को घबराहट नहीं थी कि हमारा क्या हो जाएगा, क्या नहीं होगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, ऐसी समस्या कुछ भी नहीं थी। और Khesari Lal Yadav ने उस चीज के लिए माफी भी मांगी, तो ये बहुत बड़ी कमाल की बात है माफी मांगना। और शायद यही वजह है जिसके चलते Khesari Lal Yadav को लोग जो है अपने दिल में बैठाते हैं। लेकिन अगर आप सोच रहे होंगे कि Khesari Lal Yadav उस समय डिप्रेशन में थे, उनके जो फैंस थे वो पूरा इमोशनल एंड भावुक होकर नजर आ रहे थे और लोग ऐसी ऐसी प्रतिक्रिया दे रहे थे जिसको मैं अपने कमेंट बॉक्स में पढ़ता हूं तो मुझे लगता था कि उनके घर में कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई है, यानी कि उनके जो ऑडियंस है, जो फैंस है Khesari Lal Yadav की, उनके घर में एक बहुत बड़ी इशूज आ गई, बहुत बड़ी समस्या आ गई है। लेकिन Khesari Lal Yadav उस समय में, जिस समय हम लोग सोच रहे थे कि डिप्रेशन में थे, और उसी समय उन्होंने बड़ा बड़ा धमाल कर दिया। और उस सिचुएशन में, उस बुरा सिचुएशन में अगर कोई बड़ा धमाका कर दे तो वही आदमी होता है, वही व्यक्ति होता है जो सभी के दिलों पर राज करता है, जो कि Khesari Lal Yadav के अंदर में ऐसी बातें हैं। तो Khesari Lal Yadav की खबर ऐसी आ रही है कि उस दिन उनके जो मैनेजर हैं वो मुंबई में 2 फिल्मों की साइन भी कर लिए हैं। बताइए, ऐसी खबर आ रही है, मुझे स्पष्ट जानकारी, क्लियरिटी नहीं है, लेकिन ऐसा कई लोगों के कहना है, कई लोगों को मैंने सुना तो वहां पे ऐसा लगा कि 2 फिल्मों की जो है वो साइन हो चुकी है। तो बताइए, एक जबरदस्त धमाका है कि नहीं है, बताइए, है ना। दूसरी चीज, पहली चीज तो ये हो गई फिल्म उनको मिल गया। दूसरी चीज ये है कि उनका होली का एल्बम भी शूट हो गया, मतलब कि उसी डिप्रेशन में होली का फिल्म एल्बम भी शूट हो गया। और आपने तस्वीरें मैंने कल दिखाई थी, आपने देखा भी होगा, तो होली के एल्बम भी शूट कर लिए Khesari Lal Yadav. सोचिए, 2 फिल्में, एक होली का गाना धमाकेदार, और एक गाने क्या 2-3 गाने शायद शूट किए थे होली के, तो इतने बुरे सिचुएशन में भी उन्होंने कमाल करके दिखा दिया। तो आप इसी से अंदाजा लगाइए। वहीं तीसरे की बात करें तो लहंगा लखनऊ पार्ट 2 एक दिन में 2 लगभग 3 मिलियन के करीब में पहुंच गया। बताइए, सब कोई इस मामला को पकड़ रहा था, Khesari Lal Yadav उधर धमाका कर दिया और एक दिन में लगभग एक दिन में लगभग approximately, I can't say like correctly 3 million views, but approximately 3 million views जो है लगभग लगभग जो है वो क्रॉस कर गए। तो ये भी एक बहुत धमाकेदार रिकॉर्ड है और इसके लिए भी जो कहीं ना कहीं आप एक शख्सियत के रूप में जानते हैं और शायद यही वजह है जिसके चलते Khesari Lal Yadav आज एक बड़े ऊंचाई पर है, एक बड़े उपलब्धि पे है। वहीं बात करें तो इस विवाद के बाद से भले ही जो चीजें हुई हो, उन्होंने आगे का एक मकसद सेट कर दिया, आगे का एक मामला सेट कर दिया जिसपे भोजपुरी ऑडियंस एकदम जमकर अब प्यार बरसाएगी, क्योंकि विवाद के बाद उनकी कई सारी फिल्में, कई सारे बड़े बड़े एल्बम्स रिलीज होने वाले हैं। तो Khesari Lal Yadav ने फैंस के लिए वो भी सेट कर दिया एक प्रकार का कि लोग उनको जो पहले प्यार देते थे वो प्यार बना रहे और उससे भी एक्साइटेड होकर लोग ज्यादा जो है वो Khesari Lal Yadav को प्यार दे। तो ये वजह रही। और भी अगर बात करें तो अपने गांव में गए थे, गांव में जाने के बाद उन्होंने आपने देखा कि गांव के लिए कई सारे सौगात दिए, ट्रैक्टर की बात कर रहे थे, एक विकास सिंह वीरप्पन जो उनके साथ रहते हैं, ट्रैक्टर की बात कर रहे थे, एम्बुलेंस की बात कर रहे थे। इसके बाद जो बुजुर्ग लोग हैं जिनका आंखें खराब हो गया है उनका इलाज करवाना और चश्मा जैसे सौगात दे गए और इस प्रकार की चीजें, मतलब समझ रहे हैं आप, ये बहुत बड़ी, बहुत बड़ी बात है। और शायद यही सारी वजह है, यही सारी चीजें हैं जिसको लेकर Khesari Lal Yadav को लोग जो हैं वो कहीं ना कहीं अपने दिल में बसाते हैं और अपने यहाँ पर दिल में जगह देते हैं। और Khesari Lal Yadav इस बुरे समय में भी गजब का कमाल कर गए। बाकी इस चीज को लेकर आपकी क्या राय हो सकती है, आप क्या सोचते हैं जो मैंने सारी चीजें बताई उसके बारे में कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा। बाकी जानकारी पसंद आई हो तो लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा और चैनल को पसंद करते हैं तो सब्सक्राइब कर कर जरूर जुड़ जाइएगा। एक बात और, मैंने एक टेक्निकल चैनल की शुरुआत की है जिस पर कि technical issues like Google Pay, PhonePe, WhatsApp, Paytm, आपका इंस्टाग्राम, ट्विटर, यूट्यूब से जुड़ी जो भी समस्या होती है मैं उस सारी चीज़ें जो है उस पर मैं बताता हूं। तो आप वहां पे जाएंगे तो आपके लिए बेनिफिशियल होगा। तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां से जाइएगा और सब्सक्राइब कर कर जरूर जुड़ जाइएगा। धन्यवाद।